मोर्नी और सारस की कहानी एक मोर्नी थी बहुत खुबसूरत वो जंगल से निकल रही थी उसने नजरे गुमाई दिखाए चिर्यों का जुन बैठा था वहाँ पहुची और बोली अरे क्या है ओ तुम चिर्या लोग तुम्हारे तो एक ही रंग है ना एक सफेद, हरा, भूरा मैं तुम्हें अपने रंग दिखाऊं चिर्या ने बोला हाँ बहुत सारे रंग है मुझ में देखो चिर्या ने बोला वारे वा तुम्हारे तो बहुत चाही रंग है मोर्णी, घमन से चूर चूर वहां से निकलने लगी, फिर उसने नजरे घुमाई और देखा एक सारस बैठा था, एक तांग खड़ी करके, मोर्णी ने उसे देखा, बोला तुम्हारा नाम क्या है रे, मेरा नाम सारस है, मैं एक तांग खड़ा होता हूँ, अच्छा, मेरा नाम मोर्णी है, बहुत अच्छा, मैं तुम्हें कुछ दिखाओ, ओके दिखाओ, देखो कितनी खूपसूरत हूँ मैं, कितने सारे रंग है मुझ में, बहुत अच्छे रंग है तुम्हारे, तुम्हारे तो सिर्फ दो रंग है ना, करते क्या हो सारस मैं ओर सकता हूँ मैं पानी पे तैर सकता हूँ और मैं पानी के चारो तरफ चक्कर भी लगाता हूँ चल जूटे तुम ऐसा कुछ नहीं कर सकते मैं तुम्हें दिखा हूँ क्या चल दिखा सारस ने अपने पंग फैलाए और एक लंबी उडान ली मोर्नी की आखे फटी की फटी रह गए, सारस ने पानी की चारों तरफ एक लंबा चक्कर लगाया और उत्रा, मोर्नी थोड़ी घबरासी गई, क्या हुआ, देखा मैंने बोला था, मैं ओड़ सकता हूँ, मैं पानी पे चर सकता हूँ, और पानी के चकर लगा सकता हूँ, दिखाया ने म और नीप पूरी शरम से पानी पानी हो गई, उसने अपने पंक पीछे करे और निकल गई,